नमस्कार दोस्तों, Krishna Food Express में आपका स्वागत है। लीजिए आज फिर मैं हाजिर हूँ आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर, केरला का स्प्लिट केक। आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। खाने में बहुत टेस्टी है। सबसे पहले एक कटोरी मैदा लीजिए। मैदा एक कटोरी ली है। अब हम पिसी हुई चीनी लेंगे एक चौथाई कप। अब हम इसके अंदर एक चम्मच देसी घी, एक चुटकी नमक, आधा चम्मच Baking powder, चुटकी भर रेड कलर, ये ऑप्शनल है, vanilla essence one fourth tablespoon. अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी को अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। लीजिए अब हम डो बनाने के, हमें इसका एक डो बनाना है। डो बनाने के लिए मैं दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप दूध और पानी कोई भी एक चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें एक सेमी थिक डो बनाना है। जैसे कि आपने देखा होगा कि हमारे जो बिस्किट में बनता है, जो हम बेकरी के बिस्किट बनाते हैं, उस टाइप का हमारा डो बनेगा। दूध हम आवश्यकता के अनुसार थोड़ा थोड़ा कर कर डालेंगे। दूध या पानी जो भी आपने डालना है। लीजिए देखिए डो बिल्कुल हमारा स्मूथ बनना चाहिए। देखिए डो हमारा बन गया है। लीजिए डो हमारा बनकर अच्छे से तैयार है। अब हम इसको पाँच मिनट के रेस्ट के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारा जो डो है वो अच्छे से सेट हो जाए। लीजिए पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम पाँच मिनट के बाद इसको थोड़ा सा स्मूथ करेंगे डो को। स्मूथ करने के लिए मैं इसके अंदर एक चम्मच देसी घी डाल रही हूँ और वो अच्छे से डो को उसमें मिक्स करना है। अब हम इसका एक रोल सा बना लेंगे। ये देखिए कितना परफेक्ट हमारा रोल बन गया है। लीजिए अब रोल बन गया है। अब हम नाइफ की हेल्प से इसके जो किनारे हैं सबसे पहले उनको कट करेंगे और उसके बाद इक्वल पार्ट में हम डो को कट कर लेंगे। देखिए हमारा डो बिल्कुल अच्छे से हमने इक्वल पार्ट में कट कर लिया है। आप साइज में अगर बड़ा ही बनाना चाहते हैं केक तो बड़ा बनाइए और छोटा बनाना चाहते हैं तो छोटा बनाइए। वैसे मैंने जो केरला के अंदर जो केक खाया था वो छोटे साइज में था, इसलिए मैं छोटे साइज में ही बनाऊंगी। लीजिए मैंने जो पार्ट किए हैं इनको भी मैं टू पार्ट्स में डिवाइड कर लूँगी।
लीजिए हो गया। अब हमने इसके ऊपर डिज़ाइन बनाना है। हम नाइफ की हेल्प से डिज़ाइन बनाएंगे। नाइफ को थोड़ा सा डो के अंदर डालेंगे और फिर निकाल लेंगे। इसको हम एक स्क्वायर शेप में दे देंगे, जैसे कि क्रॉस शेप होती है ना, उस शेप में। आप मन चाहिए डिज़ाइन बना सकते हैं इसके ऊपर। मैंने ऐसा बनाया है जैसे कि एक पाव होता है ना, पाव के टाइप का मैंने डिज़ाइन बनाया है। ये देखिए मेरे सारे डिज़ाइन बन गए हैं। हमने नाइफ को थोड़ा ऊपर ही रखना है, बीच में बिल्कुल नीचे नहीं लेकर जाना है। देखिए हमारे सारे के सारे जो हैं केक जो है वो बनकर रेडी हो गए हैं फ्राई करने के लिए। लीजिए बिल्कुल रेडी है। अब हमने गैस के ऊपर तेल डाला है और उसको लो मीडियम गैस पर रखा है। तेल हमारा बिल्कुल हल्का सा गर्म है। अब हम इसके अंदर इसको फ्राई करेंगे। तेल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि हमें इसको अच्छे से सेकना है। अगर हम तेल ज़्यादा गर्म में डालेंगे तो ये ऊपर से सिक जाएंगे, अंदर से नहीं सिकेंगे। इसलिए लो मीडियम गैस पर ही रखें। लीजिए अब इन अब हम इनको पलटेंगे। देखिए कितने करारे और कुरकुरे बन रहे हैं। यकीन मानिए अगर आप इनको एक बार बनाएंगे ना तो बार बार फिर चाय के साथ जो भी आप बिस्किट खाते हैं, बिस्किट की जगह आप ये खाना पसंद करेंगे। और बच्चों को तो बेहद ज़्यादा पसंद आने वाली चीज़ है ये। लीजिए परफेक्ट पाँच मिनट में बनने वाला हमारा split cake ready है। लीजिए गर्मा गर्म चाय के साथ अब इसको सर्व करते हैं। अगर आपको मेरे द्वारा बनाई हुई रेसिपी पसंद आई है तो कृपया करके Krishna Food Express को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए। मिलते हैं फिर आपसे एक नई वीडियो के साथ एक नए दिन। धन्यवाद।